सो आज हम लाए हैं lenovo के परिवार का LOQ। ये बॉर्डर में गोली रोकने की मजबूती के साथ लाया है 12450 HX and RTX 2050। अब RTX 2050 सुन के तुम्हें मुंह फुलाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे प्रतापी फीचर्स महानायक टेक्नोलॉजीज को यूज किया गया है जो कि आपको काफी हाई एंड लैपटॉप्स में कम ही देखने को मिलता है, बट इस लैपटॉप में आपको वो अवेलेबल है। एंड आज की सबसे बड़ी बात, मेरे आवाज पे ध्यान मत देना, काफी दिनों से अप्रॉक्स 20 दिनों से मैं बैटमैन के श्राप से गुजर रहा हूँ। बाबा ओम ने आश्वासन दिया है कि उनकी दवाइयों से एंड आशीर्वाद से उम्मीद है कुछ वीक में मैं ठीक हो जाऊंगा, तो फिर हम वापस अपनी सुरीली आवाज में टेक्नोलॉजीज पे गाना गा सकते हैं। एडिशनली हम इस वीडियो में उन सारे इश्यूज पे भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे जिसका lenovo से मुझे कुछ रिप्लाई आया है एंड आप सबने अपडेट किया था, उस पर भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल तो स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग से। इसके बॉक्स में मिलेगा चार्जर एंड लैपटॉप। चार्जर तीन प्लग का है एंड 135 वाट एडाप्टर के साथ आता है। पिन इसका चपटा टाइप है। ये चार्जर आपके लैपटॉप को अप्रॉक्स 70 मिनट में पूरा चार्ज कर देगा एंड चार्ज पूरा लैपटॉप को उतरने में उससे थोड़ा ही कम समय लगता है, अप्रॉक्स दो घंटे का। मे बी पॉसिबल अगर आप क्वाइट मोड में यूज करते हैं तो दो घंटा से थोड़ा ज़्यादा चलेगा, उससे ज़्यादा नहीं चलेगा इसका बैटरी बैकअप, क्योंकि इसमें सिर्फ आपको 60 वाट आवर की ही बैटरी मिलेगी। एंड अब चार्जिंग की बात हो ही रही है तो मैं ये बताना चाहूँगा, कई लोगों ने गेम खेलते समय battery drain होने के बारे में बताया है, सो इसको देखने का एक अलग नज़रिया हो सकता है। वैसे तो lenovo ने इसमें एक नए एआई चिप को नौकरी पर रखा है, जिसके लिंक्डइन प्रोफाइल के हिसाब से चार्जिंग का special feature and overall power supply को हैंडल करना भी इस एआई चिप के जॉब का एक हिस्सा है। ये आप भी चेक कर सकते हैं, just install H W info and उसके सेंसर सेक्शन में ऑब्जर्व करो। जब हम नॉर्मल यूज में हैं तो बैटरी चार्जिंग कैपेसिटी 55 टू 56 वाट दिखा रहा है, लेकिन मैं जैसे ही गेम स्टार्ट करता हूं इसकी पावर सप्लाई लगातार गिरती जाती है। लाइक ये अभी 56 से सीधे 0.77 वाट एंड नीचे जाता ही जा रहा है। इसका मतलब अब ये चार्ज नहीं हो रहा है एंड डायरेक्ट पावर ही यूज कर रहा है। यही मैं अगर गेम बंद करके दिखाता हूं तो ये फिर से वापस बैटरी के पावर को सप्लाई देना शुरू कर देता है। It's a good thing, इससे बैटरी का लाइफ लंबा रहेगा एंड ज्यादा दिन चलेगा भी। अब देखते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की तरफ। सो इसमें मिलेगा core i five twelve four fifty H X with four performance and four efficient cores and total बारह थ्रेड मिलेंगे। एंड इसका मैक्स टर्बो फ्रीक्वेंसी है 4.4 गीगाहर्ट्ज, ये परफॉर्मेंस स्कोर का है विद 55 वाट टीडीपी, क्योंकि ये एच एक्स टाइप का प्रोसेसर है। इस सीपीयू का TJ max temperature is 100 degree, मतलब इस टेम्परेचर तक पहुंचने के बाद आपको घर पे ही बारबेक्यू का मजा मिलेगा मुफ्त में। It's a very powerful processor, बस गर्म होने से इसे बचाए रखो, तुम्हें ये लंबे समय तक ठंडा रखने में मदद करेगा। बाकी बेंचमार्क तो सिनेबेंच टेस्ट में इसका स्कोर है 1627 single core and 10215 multi core का। पास मार्क स्कोर है 18737 एंड गीकबेंच 6 का स्कोर है आपके सामने। एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, सिनेबेंच टेस्ट करते समय प्रोसेसर का टेम्परेचर अप्रॉक्स 95 प्लस जा रहा था, बट अगर आप गौर फरमाइएगा तो lenovo का कूलिंग सिस्टम लगातार टेम्परेचर को मेंटेन करने की कोशिश कर रहा था एट 95 डिग्री। आप देखो ये 97 पे जाता है बट अगेन 95 पे वापस आ जाता है। So cooling system is really doing good even in fan environment. Next is GPU. So इसमें आपको मिलेगा RTX 2050 with 65 watt TGP।
and four G B V RAM, G D D R six type का with top 1545 megahertz memory clock and CUDA cores are 2048। Also ये मैक्स क्यू वाला टाइप है। मैक्स क्यू के बारे में अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को आप रेफर कर सकते हैं। ये जीपीयू एम्पियर आर्किटेक्चर पे बना हुआ है, so ray tracing and DLSS का सपोर्ट मिलता है with 32 RT cores and 64 tensor cores के साथ। बट लो पावर जीपीयू की वजह से बहुत ज्यादा रोशनी की चमक आपको नहीं दिखाई देगी। डीएलएसएस का ठीक ठाक चल जाता है अपनी औकात के हिसाब से। इसमें भी हमने अत्याचार किया था बेंचमार्क के नाम पे। गीकबेंच स्कोर इसका आया है 48996। ब्लेंडर टेस्ट का स्कोर कुछ इस प्रकार है एंड यूनिजन का score at high settings with anti aliasing off आपके सामने है। अब एक प्रमुख इनाम लायक स्पेशलिटी, सो इस लैपटॉप में आपको देखने को मिलेगा एनवीडिया एडवांस ऑप्टिमस, जो कि काफी महंगा फीचर है बट स्टिल आपको इस लैपटॉप में देखने को मिल रहा है। मुझे याद है दो साल पहले तक अप्रॉक्सीमेटली वो सारे लैपटॉप्स ही जिनका प्राइस एक लाख से ऊपर होता था, उन्हीं लैपटॉप्स में आपको एनवीडिया एडवांस ऑप्टिमस दिया जाता था, बाकी सारे लैपटॉप्स में नहीं मिलता था। एंड आज भी मेरे हिसाब से ऐसे कम ही लैपटॉप है जिसका बजट साठ हज़ार सत्तर हज़ार के आसपास है, बट उसमें आपको एनवीडिया एडवांस ऑप्टिमस दिया गया हो। ये इकलौता लैपटॉप है जिसमें आपको मिल रहा है। तो आपका लैपटॉप गेम स्टार्ट करते ही सेंस कर लेगा एंड आपके डिस्प्ले एंड गेम को डेडिकेटेड जीपीयू में रूट कर देता है एंड इससे अच्छा एफपीएस एंड परफॉर्मेंस मिलेगा, वो भी सिस्टम को बिना रिस्टार्ट किए। इसके साथ आपको मिलेगा एनवीडिया जी सिंक, ये भी एक महंगा फीचर है बट इसमें अवेलेबल है। आगे है स्पेसिफिकेशन में स्टोरेज, सो इसमें मिलेगा फाइव ट्वेल्व जीबी का gen four by four S S D, it's a Micron and one slot extra है जिसमें आप अपग्रेड कर सकते हैं, वन टीबी तक आप अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा उसका फॉर्मेट भी 2280 फॉर्म फैक्टर वाला होना चाहिए। इसका रीड एंड राइट स्पीड कुछ इस प्रकार है जो थोड़ा उम्मीद से कम है। ऑल्सो इसका T B W is six hundred T B, मतलब आप इसमें सिक्स हंड्रेड टी बी तक डेटा राइट कर सकते हैं। उसके बाद ये यमराज की सभा में मिलेगा आपको। पास मार्क स्कोर इस एस एस डी का है 13152। नेक्स्ट रैम, इसमें आपको मिलेगा twelve G B D D R five forty eight hundred megahertz frequency का रैम एक्सेल टेक्नोलॉजी का रैम है। I tried a lot but मुझे इसका रैंक एंड ऑर्गेनाइजेशन मालूम नहीं पड़ा। अगर किसी को पता है तो कमेंट कर दो, I will pin that for everyone. Maximum आप इसमें थर्टी टू जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। प्रोसेसर की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है बट यहाँ लिमिटेशन थर्टी टू जी बी तक ही है। एक स्लॉट एक्स्ट्रा अवेलेबल है to upgrade. Pass mark score इस रैम का है 2365। बाकी इसमें 15.6 इंच का स्क्रीन है, रेजोल्यूशन 1080p 144 hertz का रिफ्रेश रेट है with colour depth of 8 bit. इसमें रंग 100% S R G B with 300 nits of brightness के साथ भरा गया है। सो अगर आप Photoshop, Lightroom, paint shop या इमेज एडिटिंग या फिर कलर रिलेटेड कुछ कुकर्म करना चाहते हैं, ये सम्मानपूर्वक सारे रंग दिखाने में सक्षम है। इस बजट में किसी भी और Gaming laptop में ये सब नहीं मिलेगा आपको। नेक्स्ट है कूलिंग सिस्टम। सो इसमें आपको देखने को मिलेगा इस बार Lenovo cold front hyper chamber. ये एक नया तरह का कूलिंग सिस्टम है lenovo की तरफ से। इसका मुख्य काम होता है हवा को अंदर की तरफ में भरना एंड लॉक करके रखना उन एरियाज के पास में जहां पर हीट ज्यादा जनरेट होता है, जैसे कि सीपीयू, जीपीयू या फिर वीरैम, ताकि वो ज्यादा और ठंडा हो सके।
उससे ज़्यादा बाहर हवा जाने नहीं देता है एंड फिर गर्म हवा अपने आप ही डेसिपेट हो जाता है। सो ये काफ़ी काबिल सिस्टम है एंड ये काफ़ी अच्छा से परफॉर्म कर रहा है। एक पॉसिबल मैं एक डेडिकेटेड वीडियो इस पर बनाने की कोशिश करूंगा ये कैसे काम करता है। इसके साथ आपको मिलेगा फेस चेंज थर्मल कंपाउंड, जिसका मुख्य काम होता है जैसे जैसे हीट बढ़ता है, जैसे कि अगर आप सीपीयू के ऊपर रखा गया है एंड जैसे जैसे सीपीयू का हीट बढ़ेगा वो ऑटोमेटिकली सॉफ्ट होता जाएगा एंड सॉफ्ट से लिक्विड में बदल जाएगा। ये जो कन्वर्जन होता है इसके लिए जो हीट रिक्वायर्ड होता है वो हीट आपके प्रोसेसर से ये कंज्यूम करेगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर तरीके से काम करता है एंड काफ़ी ज़्यादा हीट को डिसिपेट भी करता है। इसका एक और इम्पॉर्टेंट फ़ायदा ये है कि ये काफ़ी ज़्यादा एरिया को कवर करता है। अगर आपको पता हो तो थर्मल पेस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा एरिया को कवर नहीं करता है। इसके साथ साथ इस लैपटॉप पे लगे फैंस को भी आप मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं lenovo Vantage के थ्रू। यहाँ जा करके आप फैंस को मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं, बट काफ़ी ध्यान से कीजिएगा। इसका मेन काम होता है लैपटॉप के टेम्परेचर को मेंटेन रखना। अगर आपने इसको सही तरीके से नहीं किया, जिसका मेन काम है लैपटॉप को ठंडा रखना, तो ये आपको ठंडा रहने नहीं देगा। इसको मैंने जनरल यूजेज के लिए जो नॉर्मल लोग करते हैं उसके लिए टेस्ट किया था with multiple tabs open in Edge browser, more than ten और 15 टैब्स। क्रोम ब्राउजर में भी कई टैब्स ओपन थे, कॉपी पेस्ट चल रहा था बैकग्राउंड में एंड डाउनलोड भी हो रहा था, कुछ गेम के क्लाइंट्स ओपन थे, उसके बावजूद लैपटॉप हिला तक नहीं। काफी बढ़िया एंड स्मूथ सा परफॉर्मेंस दे रहा था, नो हैंग नो लैग और anything, it was really really good. इसके लिए मैंने कहा प्रोसेसर काफी पावरफुल है इसका। अब करते हैं गेमिंग टेस्ट। मैं बता दूं इसमें सिस्टम को परफॉर्मेंस मोड पे सेट किया गया है। ऑल्सो सारे टेस्ट फैन के नीचे ही किए गए हैं, एयर कंडीशन रूम में नहीं, वहां टेम्परेचर और कम रहेगा। सो पहला is R D R two. Video settings में सारे अल्ट्रा और हाई सेटिंग्स पे हैं विथ ऑल अदर ऑप्शंस। इसमें आपको मिल रहा है approx 50 F P S, G P U 62 degree पे है एंड सीपीयू 72 डिग्री पे। जीपीयू यूटिलाइजेशन अप्रॉक्स 97% हो रहा है। Power supply approx 40 to 45 watt जा रहा है। रैम यूटिलाइजेशन इसका है अप्रॉक्स 11.5 जीबी। नेक्स्ट मैंने God of War Ragnarok try करने का कोशिश किया एंड जैसे ही मैंने डबल क्लिक किया जोरदार तमाचे के साथ ऐसा एरर आया स्क्रीन के सामने which says गरीब आदमी कम से कम छह जीबी वी रैम तो लेकर के आना चाहिए तुम्हें। शायद हमने ये पहले नहीं देखा। अब अपना सुझा हुआ शक्ल लेकर के रोटी सेकते हुए हमने ट्राई किया फोर्जा होराइजन। सेटिंग्स में सारे हाई सेटिंग्स पे हैं and FPS limit 144, shadow level, reflection level and motion blur सारे हाई पे ही हैं। इसमें मिल रहा है approx 90 FPS and temperature GPU का 60 डिग्री के आसपास है। Utilization approx 94% and CPU temperature is 72 degree and 53%। GPU power supply 40 watt से ऊपर नहीं जा रहा है, उसके आसपास ही भटक रहा है। नेक्स्ट is x defiant, ये एक नया गेम है फ्रॉम यूबीसॉफ्ट। इसमें भी सेटिंग्स सारे हाई पे ही थे, no frame limit at all, graphics quality ultra and shadow quality high पे ही था। इसमें स्टैट्स काफी फ्लक्चुएट हो रहे हैं बट अप्रॉक्स 50 टू 60 एफपीएस मिल रहा है। CPU is at 71 degree, 56% utilization पे and GPU temperature 67 degree and utilization is 96%। इसमें पावर सप्लाई अप्रॉक्स 50 वाट दिखा रहा है। रैम यूटिलाइजेशन is 11 GB. सो अगर आपको कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा और बेहतर हो तो ये गेम उसको जरूर इस्तेमाल करता मेरे हिसाब से।
नेक्स्ट is Warzone, ये हमने कस्टम सेटिंग्स पे खेल रखा है। सेटिंग्स डिटेल कुछ इस प्रकार है एंड एनवीडिया DLSS on है। सो, सो इस पे मुझे अप्रॉक्स 60 टू 70 FPS मिल रहा है, 63 डिग्री GPU and 94% utilization के साथ, CPU 78 degree and 70 to 80% utilization के साथ। ये गेम काफ़ी CPU dependent है इसलिए यूटिलाइजेशन ज़्यादा है। RAM overall approx 10.5 GB use कर रहा है। नेक्स्ट is control. ये गेम मैंने यूज किया तो test ray tracing, but results are not that good. RTX on करते ही हाई सेटिंग्स पे ट्राई करने पे ये फटे कपड़े से गिड़गिड़ाता हुआ दिखाई दिया। सो मैंने रे ट्रेसिंग को मीडियम एंड सेटिंग्स को मीडियम किया, फिर भी 20 टू 25 FPS पे हिम्मत के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार की उम्मीद में रोता हुआ दिखाई दिया मुझे। फाइनली रे ट्रेसिंग को बंद करके ट्राई किया ऑन हाई सेटिंग्स, तब मुझे 30 टू 40 FPS मिल रहा था। सो भले ये गेम पुराना है बट अच्छी तरह से बजा लेता है जीपीयूज की। कंट्रोल गेम he on high settings with DLSS and without DLSS test किया है, results are in front of you. Also इसका विथ DLSS में Lenovo AI Engine Plus के साथ भी हमने टेस्ट किया है, जिसका वादा था कि गेमिंग के लिए उपयुक्त पावर सप्लाई ये देगा for better result. So results are in front of you only. Next is Vantage software and इस बार का वेंटेज सॉफ्टवेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्पेसिफिकली ये सेक्शन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ आप वोल्टेज कंट्रोल कर सकते हैं कंपोनेंट का, CPU power limit, CPU temp limit, CPU to GPU dynamic boost and reverse as well. ये आप गेम के अनुसार भी सेट कर सकते हैं, जीपीयू के टीजीपी को सेट कर सकते हैं। It is having only two options, 50 और 55। बट बहुत ध्यान से इस पे हाथ लगाना, ये आपके लैपटॉप को अपनी इच्छा पे नचाने के लिए है। अगर एक गलती आपने किया तो आपको इसकी इच्छा पे नाचना पड़ेगा। अब आते हैं बिल्ड पे। सो काफी प्रीमियम सा बिल्ड है इसका, पॉलीकार्बोनेट मटेरियल से निर्मित है। स्क्रीन फ्लेक्स बहुत कम है, चारों तरफ हमने छोटा भीम विथ लड्डू एंड विदाउट लड्डू वाला दम लगाया, बट ये झुका नहीं। बंगर सीमेंट से सिर्फ 2 अंक कम है मजबूती में and it's military grade certified as well. बाकी सारे पोर्ट्स पीछे की तरफ है विथ एयर एग्जॉस्ट। नीचे की तरफ फैंस के ऊपर एयर वेंट्स दिया हुआ है for intake. Hinges looks really strong, काफी थकाने के बाद भी ये टिका रहा। साइड्स में कोई एयर एग्जॉस्ट नहीं दिया गया है। राइट साइड में कुछ पोर्ट्स दिए गए हैं like one three point two gen one type A port, one headphone jack, one USB 3.2 gen 2 type C and one webcam e shutter. Back side में power adapter 3.2 gen 1 type A port है, वन RJ45 port है, वन HDMI 2.1 का पोर्ट है, one three point two gen one type A port है। बाकी वाईफाई 6 निमिक ऑडियो का सपोर्ट मिलेगा इसमें आपको। स्क्रीन में आगे की तरफ एक हम्प सा दिया गया है ताकि स्क्रीन को सेंटर से आप लिफ्ट कर सके। इसका फायदा यह है कि स्क्रीन बेंड नहीं होता। कई लोग साइड से लिफ्ट करने की कोशिश करते हैं, वैसे में स्क्रीन थोड़ा बेंड हो जाता है। वूबलिंग में बहुत ज्यादा नहीं है, एटलीस्ट पंखे के नीचे पंखे को हवा तो नहीं देगा। कीबोर्ड फुल साइज है with num pad and full size arrow keys भी है। व्हाइट बैकलिट, नो आरजीबी इसमें।
इसमें एक डेडिकेटेड को पायलट का बटन दिया गया है, बस बटन दबाओ एंड माइक्रोसॉफ्ट की एआई माता प्रकट हो जाएगी। ट्रैक पैड बड़े साइज का है एंड स्मूथ है। Next modes like performance, balance, quiet, custom mode, जहां performance means best and top performance के लिए सीपीयू एंड जीपीयू को फुल पावर पे तिलमिलाते रहेगा, मुझे काम दो, मुझे काम दो, मुझे काम दो। एंड रेड लाइट आपको बताएगा कि ये परफॉर्मेंस मोड पे है फिलहाल। बैलेंस मोड में आपको मिलेगा lenovo का एआई चिप के साथ which is A L one chip, जिसको डिज़ाइन किया गया है आपके लैपटॉप को चूज के परफॉर्मेंस बाहर निकालने के लिए। हर मोड पे कलर चेंज हो सकता है, इससे आप पता कर सकते हैं किस मोड पे है। क्वाइट मोड में शांति से चुपचाप अंधेरे में कारनामा करने के लिए फैन नॉइस भी बिल्कुल जीरो रहेगा। सीपीयू जीपीयू दोनों लो पावर पे चलेंगे। एंड कस्टम में आप फैन स्पीड एंड बहुत कुछ और को सेट कर सकते हैं। इन सारे मोड्स को आप एफ एन प्लस क्यू के साथ स्विच कर सकते हैं। मोड चेंज होने पे स्क्रीन पे आइकन एंड स्टार्ट बटन के कलर के साथ आपको पता चल जाएगा। इसके साथ इसमें मिलेगा आपको ऑफिस 2021 मैकैफे का ट्रायल वर्जन मिलेगा, मेरे हिसाब से उसको निकाल ही दो, बेकार एंटीवायरस है। दूसरी बात, इसमें आपको मिलेगा एक्सबॉक्स 3 महीने का गेम पास मुफ्त देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ एक साल की वारंटी एंड एक साल की एक्सीडेंटल वारंटी भी साथ में lenovo दे रहा है, विच इज़ रियली गुड. रही बात Motherboard issue की, तो मुझे लेटेस्ट में यह जानकारी सुनने को मिला है कि अब lenovo अपने लैपटॉप्स में आ रहे मदरबोर्ड को काफ़ी हद तक सुधार करके अपडेट करके फिर वापस से मार्केट में डाल रहा है। सो अगर आप खरीदने के प्लान में हैं तो नए वर्जन जितने भी लॉन्च हुए हैं फ्रॉम lenovo, उसमें से ही किसी एक को खरीदने का कोशिश कीजिएगा, पुराने वाले को मत खरीदने की कोशिश कीजिएगा। अगर स्टिल आपके पास में पुराना वाला पड़ा हुआ है और अगर आपको मदरबोर्ड का इशू आता है तो सीधे आप सर्विस सेंटर चले जाओ एंड मेरे हिसाब से वो लोग आपको ज़रूर मदद करेंगे मदरबोर्ड चेंज करने का। अगर वो मदद नहीं करते हैं एंड आपका मदरबोर्ड चेंज नहीं होता है then do contact me on my Instagram, वहाँ हम इस पर कुछ डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। इफ पॉसिबल हम lenovo वालों से भी बात करने की कोशिश करेंगे। सो, आज के लिए बस इतना ही। Hope you learn something new today. अगर आपको कुछ नया सीखने को मिलता है तो please like, share and subscribe, and thanks for watching.